हलो गाइज नमस्कार स्वागात है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सुकला एलेक्ट्रोनिक्स याइज यह सामसंग का 48 इंच लेडी मेरे पास आज रिपेर के लिए आया जिसका मॉडल नमबर है यूए 48H 5100 AR ये सेट मेरे पास नो डिस्प्लेइ अल्ली आई यूट्यू इस प्राबलम के लिए आया था ये इसकी आपको ये पावर सप्लाई देचलें ये इसकी पावर सप्लाई ये इसका मेन बोर्ड और ये इसका टीकान ये स्टीक और में यहाँ पर एक LED एक में होड़ करेंगे यहाँ पर टीन LED जलती हैं साथ ये एक LED यहाँ पर है वही बस ब्लो हो रही थी और मैंने जब चेक किया तो पैनल का ओल्टेज 12 ओल्ड यहाँ पर आ रहा था इस फ्यूज में उसके अलावा 3.3, 1.5 और ABDD 15 से सत्य ओल्ड जो आता है वो ये सब कुछ भी नहीं बन रहे थी अब उसका मतलब यह होता है कि यह तो यह DC लीजी टूडी जी आइसी 100% खराब हो गई है इसको रिप्लेस करें या इस टीकान को रिप्लेस करें कि मेरे दिमाग में भी आयता फिर मैंने का कि चलो एक बर यह मैं अखीर शुक्ला स्वायत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर क्या आप अपने सहर पर स्याटी टेक्नेशन के लिए LED LCD रिपेरिंग की ट्रेनिंग और गनाइस करना चाहते हैं तो कृप्या मुझसे रोज 11 बजे से लेकर साम 6 बजे तक के लिए विस्ति जानकारी के लिए प्लीज मुझसे संपर करें कौल करें डिटेल में और जो आपको जानकारी चाहिए प्रदान की जाएगी धन्यवाद यहीं पर डॉट बना हुआ है और प्रिंट भी है वो बनने लगिया बट इसका मतलब हो वीजी यहां पर बनाया है वीजी अच और वीजी इलिए इससे निकला आय है और लेवल शिटर का काम दिया है के second ICC है, इसकी T-con ICC होगी, खर मैंने ये FFC केबल को निकालने के बाद में, जब ABDT नहीं बना, 3.3 और 1.5 बस बना, तो मैंने ये, मैंने उस समय दिमांग में आता है कहीं CKV लाइन में सौर्टिंग तो नहीं है, उसको ब्लॉक करें, यहां CKV लाइन में दिखा दूँ, आपको ये CKV लाइन, ये यहां पर, ये जूम करता हूँ मैं, ये देखिए, ये CKV लाइन है, मगर मैंने CKV लाइन ब्लॉक करने के पहले, मैंने ये किया कि, ये जो second FFC केबल है, second FFC केबल को भी मैंने ओपन किया, इस केबल को ओपन करने के बाद भी situation सेम थी, यहां ABDT की ओल्टेज नहीं बन रहे थे, अब जब इसको भी open करने उन्हीं बन रहे, इसको भी नहीं करने बन रहे, इनको open करने के बाद, सीदा-सीदा क्या हुआ, यहां से जो CKV signal आगे जाते हैं, वो जाना बंद हो गया, अगर जाना बंद हो गया, मतलब, sorting से disconnect हो गया, sorting से disconnect होन So that मैंने एक काम किया कि मैंने देखा कि यह scalar board में जो capacitors अगरा लगे हैं, और CKV line के पास, जैसा कि आपको मैं दिखाता हूँ, यह देखना होंगे, यह diodes अगरा लगे हैं, supporting safety के लिए, तो यह सारों को चेक किया, यह सारे सही बता रहे थे, फिर मैंने आप देखिए, मैं close करता हूँ, और close कर लेता हूँ, सायर अच्छा सा clear से दिख जाए, यह देखिए, यह capacitor यह sourding दिख रही होगी, यह ऐसे चार काफ इस side है, चारों के सारे capacitors को मैंने वो किया, चेक किया, continuity बगरा, और कहीं doubt था, तो मैंने निकाल के भी चेक किया, देखिए, इसमें solder भी दि sorting नहीं मिली, so that मैंने याले स्केलर की को चेक करना शुरू किया, इस स्केलर में यह जो capacitor देख रहा है, यहाँ पर मुझे sorting मिली, बजा रेंज में यह लगवाज जीरो बता रहा था हो, so that मैंने किया कि one by one याले ही लाइन के capacitor पहले trace कर लिया, continuity से, यह यह पहला का ऑफ इस side के स्केलर का, यह capacitor को निकाला चेक किया, फिर यह capacitor को निकाला चेक किया, फिर यह capacitor को निकाला चेक किया, फिर यह capacitor को निकाला के चेक किया, यह वाला, अग इस capacitor को निकाला के चेक करने पर, यह जीरो ओम बता रहा था, मैंने एक capacitor मेरे पास था मैंने replace किया और उसके बाद यह FFC केबल दोनों connect किये connect करने के बाद मैंने जब चालू किया set तो यहाँ पर यह second LED भी जल गई थी 3.3 आने बाद और third LED यहाँ पर है AVDD line के पास वो भी जलने लग गई यह मतलब AVDD बनने लग गया AVDD अगर बनने लग जाता है तो वीजेच वीजेल और बाकी अधर voltage आने की 99% संभावना हो जाती है और वो आने लगे और पहले भी मैंने पिछले वीडियो में वेडियो में मैंने बताया है कि जब AVDD बन जाता है उसके बाद वीजेच वीजेल वीजेल वीकाम अगरे सब सारे voltage आने लगते हैं और जब सारे voltage हमें प्राप्त होते चाहिए वो टी कान हो चाहिए सकेलर हो तो पिच्चर आने की 99% संभावना होती है और जैसा कि मैंने देखा पिच्चर बनने लगी आपको दिखाता हूं और ये उससे पहले मैं दिखाता हूं आपको की पिच्चर जो सोर्थ दिखे मैं दिखाता हूं तो अकेले वीडियो मना रहा हूं तो पैमरे गों इहां रखता हूं आपको दिखाता हूं लाइन पे रहेंगे गाईस मैं ये मीटर वगर आरेंज कर लेता हूं ये मीटर और ये है वो कापेसिटर मैं थबा पीशे से स्क्रीन में देख लेता हूं कि ये कैमरे में आ रहा ही कि नहीं वरबन हाँ ये दोनों चीज आ गई और ये पिले रंग का प्लास्टिक का ढखकन है पेस्ट का उसके अंदर मैंने कैपेसिटर रखा हूं अब मैं आपको दिखा भी देता हूं ऐसा चीज़ा करके ये देखिए साथ दीख रहा हूं अब नहीं दिख रहा हूं तो मैं पास में लाता हूं ये देखिए ये कैपेसिटर ठीक है इस कैपेसिटर को अब मैं आपके सामने मेजर करके दिखा रहा हूं ये बजर में मीटर रखा हूआ है और ये देखिए लाइड मी गल गया और लगबग 9 ohm के 10 ohm के आसपास बता अब अब आपको TV चालू करके दिखाता हूं ये मैं सेट अन कर दिया है स्विच अन कर दिया हम इग यह थे पीनों लाइड भी टीक अन की जहनने लग गयी है आप को थीओं की लाइड भी दिखा देता हूं यह प्रिवलाइड यह तीनों लग जही तीसी लाइड जो अलक से हो यह आवी डीडी कि लाइन मैंने आपको बताया था भी वह जब एवी आउट नहीं होगा तब जलती रहें, ओके गाइस, अगे देखिए मैं तीमी को उठा रहा हूँ, यह देखिए गाइस, यह आपको पिच्छा सही, बिलकुल, बिना किसी प्रॉब्लम के प्रॉब्लम के लिए गाइस, यह वीडियो कैसा लगा, कमेंट्स करके जरूर बताएंगे, और प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्राइब माइ चैनल, माइ यूट्यूब चैनल, नेम इज एके शुक्ला लेट्रोनिक्स, अभी तक मैंने 13 से 14 वीडियो लोट कर चुका हूँ, प्लीज वाच्छ माइ अल वीडियोज, ओके गाइस, थै